रायपुर में एंटी क्राइम एंड साइबर के टीम हा शहर में ड्रग्स सप्लाई करैया पांच तस्कर के खुलासा करिन। संग ही एक युवती के संग चार युवक ला हिरासत में लीन। आरोपी मन दिल्ली ले ड्रग्स ला के रायपुर में खपात रहिन। मामला में एक आरक्षक के संलिप्तता के खबर घलो आगू आए है, जेमा पुलिस जांच करत है। Raipur police additional SP crime Sandeep Mittal हा खुलासा करत बताइन, दिल्ली में नाइजीरियन ले कोकीन लेके आयुष अग्रवाल के माध्यम ले रायपुर में सप्लाई करत रहिन। आरोपी व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम ले नशा के कारोबार संचालित करत रहिन। पुलिस गिरफ्तार आरोपी मन ले सरलग पूछताछ करत है। उहें राजधानी रायपुर में कस्टम मिलिंग घोटाला मामला के आरोपी ला कोर्ट में पेश करी गिस। ईडी हा मार्कफेड के पूर्व एमडी मनोज सोनी ला कोर्ट में पेश करिन। रायपुर के पीएमएलए कोर्ट में पेश करेगिस। जी हां, ईडी हा कोर्ट ले न्यायिक रिमांड के मांग करिन। संग ही कोर्ट ला मनोज सोनी ला 28 मई तक के जेल भेज दिन। बता दन आरोपी मनोज सोनी ऊपर 140 करोड़ कस्टम राइस मिलिंग घोटाला के आरोप लगे हैं। सोमवार के महादेव सट्टा ऐप मामला में आरोपी ला कोर्ट में पेश करेगी। ईओडब्ल्यू हा बर्खास्त आरक्षक अर्जुन सिंह यादव ला कोर्ट में पेश करी। संग ही अमित अग्रवाल ला घलो कोर्ट में पेश करेगी, जेकर बाद कोर्ट हा अर्जुन यादव ला 23 मई तक के रिमांड में ईडी ला सौंप दी। दोनों आरोपी के संग सात अन्य आरोपी ला घलो कोर्ट में पेश करेगी। जी हां, सबो आरोपी ला 15 दिन के न्यायिक रिमांड में जेल भेज दी। वहीं नारायणपुर में अज्ञात आरोपी मन कांग्रेस नेता के गोली मार के हत्या कर दी। बताया जाता है कि आरोपी में मोहल्ला में घुस के कांग्रेस नेता विक्रम बैस के गोली मार के हत्या करीन और घटना के बाद फरार हो गए। घटना के बाद मोहल्ला वासी मन पुलिस ला सूचना दी, जेकर बाद पुलिस मौका में पहुंच के शव ला पोस्टमार्टम पर भेज दिन। फायरिंग में तीन गोली विक्रम बैस ला लगे है। हत्याकांड में पुलिस आपसी रंजिश और नक्सल वारदात दोनों एंगल ले जांच करत है। संग ही सीसीटीवी के माध्यम ले और नाकाबंदी करके तलाश में जुटे हैं। बता दन विक्रम बैस ब्लॉक कांग्रेस के उपाध्यक्ष के संग नारायणपुर परिवहन संघ के घलो सदस्य रहे।
देखिए, जब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की हत्या होती है तब इसको टारगेट किलिंग करते हैं, कहते हैं। हमारे नेताओं की लगातार हत्या हो रही है, इस मामले में न गृह मंत्री का कोई बयान आ रहा, न मुख्यमंत्री का बयान आ रहा, न किसी प्रकार की कोई जांच की जा रही है। यह षड्यंत्र को बताता है।
घटना की कड़ाई से जांच होगी, गंभीरता से जांच होगी और जो भी दोषी पाया जाएगा उस पर कड़ी कार्रवाई होगी।
उहें 10 मई के बीजापुर जिला के पीडिया के जंगल में होए पुलिस नक्सली मुठभेड़ में जवान मन हा 12 नक्सली मन ला मार गिराइन, संग ही 4 नक्सली ला गिरफ्तार घलो करे रहिन। फिर अब ए मुठभेड़ ला लेके Chhattisgarh में सियासत शुरू हो गई है। मामला में कांग्रेस आ घटना ला फर्जी करार देथे और जांच कमेटी के गठन करे है, जेमा बीजेपी मुठभेड़ ला जवान मन के सफलता बतात कांग्रेस के ओछी मानसिकता बताथे।
बस्तर में हुए नक्सली मुठभेड़ पे गांव, गांव वालों ने, अ, सवाल खड़ा किया है और गांव वालों का दावा है कि कुछ तीन चार ऐसे लोग जो गांव के थे उनको नक्सली बता के मार दिया गया। गांव के ही एक गूंगा युवक जो बोल नहीं सकता तो उसे भी नक्सली बता के मार दिया गया है। इस पूरे मामले को कांग्रेस पार्टी ने बड़ी गंभीरता से लिया है और कांग्रेस पार्टी ने इस मामले की जांच के लिए अपने वरिष्ठ नेताओं की एक कमेटी बनाई है। पूर्व विधायक और पूर्व विधानसभा के उपाध्यक्ष संत कुमार नेताम के नेतृत्व में कमेटी बनी है, जिसमें अनेक विधायकगण शामिल हैं, वरिष्ठ नेतागण शामिल हैं।
देखिए, ये वही कांग्रेस पार्टी है जो सर्जिकल स्ट्राइक पर प्रश्न चिन्ह लगाया। अब जब हमारे सुरक्षा बल बस्तर में शांति बहाली का काम कर रहे हैं, बस्तर को विकास की दिशा में ले जाना चाह रहे हैं, उस पर भी कांग्रेस पार्टी प्रश्न चिन्ह उठा रही है। ये बहुत ही दुर्भाग्यजनक है। पर सुरक्षा बलों की कार्यवाहियां सही दिशा में जा रही है और कांग्रेस पार्टी को जो भी निर्णय करना है करे, लेकिन बस्तर की जनता ये सारी बातें देख रही है।
बीजापुर में पुलिस ला बड़े सफलता मिले है। लोन वर्राटू अभियान के तहत उनतालीस लाख रुपया के 9 नक्सली मन के संग 30 नक्सली मन हा सरेंडर करे है। बीजापुर एसपी और सीआरपीएफ के अधिकारी मन हा सबो नक्सली मन ला सरेंडर करिस, जेमा मिलिट्री प्लांटू बटालियन के सदस्य जनतान सरकार के अध्यक्ष समेत 30 नक्सली मन हा सरकार के पुनर्वास नीति ले प्रभावित होके सरेंडर करिन।
दंतेवाड़ा जिला के अरनपुर क्षेत्र ले एक महिला नक्सली के संग पांच नक्सली गिरफ्तार करे गए हैं। गिरफ्तार नक्सली मन जिला दंतेवाड़ा जिला के मंगलोर एरिया कमेटी के ग्राम रेवाली और बुरगुम पंचायत में सीएनएम और मिलिशिया सदस्य के पद में रहिस और सबो नक्सली संगठन पर काम करत रहिन। गिरफ्तार नक्सली मन एक लाख के इनामी नक्सली घलो शामिल है। डीआरजी दंतेवाड़ा थाना अरनपुर और सीआरपीएफ 111वीं वाहिनी यंग प्लाटून के संयुक्त पार्टी हा अरनपुर समेली मार्ग में कार्रवाई करिन। Chhattisgarh में जब ले बीजेपी के सरकार बने हैं तब ले पुलिस जवान नक्सली मन ऊपर सरलग प्रहार करत है, जेकर ले नक्सली मन बैकफुट में दिखाई देते। बता दन जवान मन हा बीते 100 दिन में 100 ले ज्यादा नक्सली मन ला मार गिरा है, जेमा बस्तर डिवीजन में सबले ज्यादा नक्सली मन ला नुकसान हो है। लिहाजा अब नक्सली मन नवा ठिकाना के तलाश में जुटे हुए हैं। राजनांदगांव रेंज आईजी दीपक झा के कहना है कि जी हां, नक्सली मन के मूवमेंट वाला इलाका में सरलग कैंप खोल, खोले जाते, संग ही पुलिस सरलग मुनादी करके ग्रामीण मन ले नक्सली मन के सूचना दे के अपील करत है।
हो रही है नक्सलियों के विरुद्ध और काफ़ी प्रभावी कार्रवाई हो रही है। उसको देखते हुए हम लोगों ने अपने राजनांदगांव रेंज के सभी जिलों को भी निर्देशित किया है। सभी पुलिस राजनांदगांव, खैरागढ़, मोहला मानपुर, कबीरधाम, सभी पुलिस पूरी तरह से मुस्तैद है। हम लोगों ने हाल ही में अभी कबीरधाम में भी कुछ फॉरवर्ड बेसिस, कुछ कैंप्स रिडिप्लॉय किए हैं और मोहला मानपुर में भी जो सेंसिटिव क्षेत्र हैं, जो औंधी, कोका और और भी जो इंटीरियर मदनवाड़ा के क्षेत्र है, वहाँ भी हम लोगों ने बहुत सारे कुछ कैंप्स नए डिप्लॉय किए और बहुत सारे ऑपरेशंस अभियान चलाए जा रहे हैं। साथ ही जो जो उनके उनके लिए कभी काम करते थे उन सभी को भी आगाह कर दिया गया है। किसी प्रकार से कोई भी अगर नक्सलियों की सहायता करता है तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी।
सरगुजा मुख्यालय अंबिकापुर में आईजी बंगला ले 200 मीटर के दूरी में पूर्व विधायक के पेट्रोल पंप में दो गैंग के बीच रथिया में चाकूबाजी के घटना घटित हुई, जेमा पांच लोगन ला गंभीर चोट आहे। उन्हें चाकूबाजी के बाद ले आरोपी मन बाइक में बैठ के फरार हो गए। चाकूबाजी के वारदात सीसीटीवी में कैद हो है, जेमा पेट्रोल पंप के अंदर घुस के आरोपी मन 22 सेकंड के भीतर आरोपी मन युवक ऊपर 14 बार चाकू ले हमला करिस। सूचना में पुलिस मौका में पहुंच के घायल मन ला अस्पताल पहुंचाइन, जेकर मन के हालत गंभीर बने हुए हैं। उन्हें हत्या के प्रयास के मामला दर्ज करके पुलिस आरोपी मन के तलाश करत है।
जो चुनमुन शर्मा और उसके भाई सोनू, संटू, नीरज और विकास को जो है चाकू और हथौड़ी से जो है प्राणघातक वार किया गया, जिसमें कि विकास, नीरज, संटू और सोनू जो है अभी घायल है और हॉस्पिटल में इलाज करवा रहे हैं। तत्पश्चात पुलिस ने जो है एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, दो सौ चौरानवे, पाँच सौ छः, तीन सौ तेईस, तीन सौ सात I P C और पच्चीस सत्ताईस आर्म्स एक्ट में मामला कायम किया है और मामले को पतासाजी मिली।